Good morning class and today we start with a new topic measuring weight. Measurement chapter में हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे मेजरिंग वेट। पिछले वीडियो में मैंने आपको मेजरिंग लेंथ के बारे में बताया था कि how to measure height या किसी भी चीज़ की लंबाई या चौड़ाई आप कैसे मेज़र करेंगे, किस तरह से कंपेयर करेंगे और उसके लिए हम कौन से वर्ड इस्तेमाल करते हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे टॉपिक मेजरिंग वेट। वेट यानी वज़न, किसी भी चीज़ का वज़न पता करना हो। जैसे मैंने आपसे पूछा था कि आपकी हाइट ज़्यादा है या आपके पापा की हाइट ज़्यादा है या मम्मी की हाइट ज़्यादा है, तो आपने कंपेयर करके बोला कि मेरी हाइट कम है और मेरे पापा की हाइट ज़्यादा है मुझसे। अगर अब इसी टॉपिक में मैं दूसरी बात पूछूँ कि आपका वज़न ज़्यादा है या आपके पापा का या आपकी मम्मी का वज़न ज़्यादा है, तो आप ऑब्वियसली बोलोगे मैं छोटा हूँ, मेरा वज़न कम है, मुझसे ज़्यादा वज़न पापा या मम्मी का है। तो ये तो हम नॉर्मली ऑब्जर्व करके भी बता सकते हैं। और मेजरिंग वेट के लिए हम दो वर्ड इस्तेमाल करते हैं, heavy and light. Heavy and light. For example मैं आपसे पूछूं कि ये इरेज़र का वज़न ज़्यादा है या इस पेंसिल बैटरी का, तो आप बोलोगे मैम इस पेंसिल बैटरी का वज़न इस इरेज़र से ज़्यादा है, यानी ये हैवी है और ये लाइट है। ओके, कैसे पता लगा? कि जैसे ही हम किसी भी ऑब्जेक्ट को अपने हैंड में रखते हैं तो अपने हाथ में रखने से या उसे देखकर हमें पता लग जाता है कि कौन सी हल्की है और कौन सी भारी है। इसके अलावा हमें ऑब्जेक्ट को वेट मेज़र करने के लिए हम एक बैलेंस का इस्तेमाल करते हैं। बैलेंस जो आपने वेजिटेबल लेते हुए मम्मी के पास, वेजिटेबल वाले के पास देखा होगा, एक बैलेंस होता है जिसे जिसे हम तराजू भी कहते हैं। जब मम्मा फ्रूट्स लेने जाती है वहाँ भी उसके पास एक बैलेंस होता है। एक बैलेंस इस तरह का होता है जिस पर हम वज़न रख के एक साइड सामान और एक साइड वेट रख के वो बैलेंस करता है। और एक आजकल इलेक्ट्रिक वाला बैलेंस होता है जिस पर जैसे ही हम वेट रखते हैं वो अपने आप ऑटोमेटिक हमें बैलेंस बताता है। तो वेजिटेबल लेने जब मम्मी जाती है या फ्रूट्स लेने जब जाती है या ग्रोसर के पास राइस वीट लेने जाती है तो आप ध्यान से जब उसे देखोगे तो आप उसे मेज़र करते हुए देखोगे। उसके पास दो पैंस होते हैं, उस पर वो सामान रखता है एक और और एक और वेट रखता है, और जितना भी सामान मम्मी को लेना होता है वो जितना कहती है उतना ही वो बैलेंस करके उन्हें दे देता है। तो अगर वो सेम वेट होता है तो दोनों ओर के बैलेंस सेम हो जाते हैं बराबर। और अगर डिफरेंट वेट होता है तो हैवियर वाला जो पार्ट होता है वो नीचे की ओर झुक जाता है और लाइटर वाला ऊपर। आप सीसॉ भी झूलते हो ना तो आप देखते हो कि जो बच्चा भारी होता है वो नीचे हो जाता है और जो हल्का होता है वो ऊपर की ओर उठ जाता है। तो इसी तरह का बैलेंस होता है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे मैं आपको बताऊं अगर मैं बोलूँ कि ये इन दोनों स्केच पेन का वेट क्या है, सेम या अलग अलग, तो आप बोलोगे मैम दोनों सेम है तो इन दोनों का वेट सेम होगा। लेकिन अगर इन दोनों स्केच पेन को मैं इधर रख दूँ और इसे एक और स्केच पेन इस हैंड में पकड़ूँ तो अब किसका वेट ज़्यादा हो गया? बोलोगे मैम इधर दो हो गए तो इसका वेट ज़्यादा होगा और इसका वेट कम होगा। इसके अलावा अगर मैं कंपेयर करने के लिए बोलूँ वेजिटेबल की अगर मैं बात करूँ, जैसे ये पोटैटो है या लेमन है, तो किसका वेट ज़्यादा है? तो हो सकता है इनका वेट सेम भी हो और डिफरेंट भी हो, क्योंकि साइज से फ़र्क नहीं पड़ता है हमारा। लेकिन अगर मैं इस साइड में दो पोटैटो रख लूँ और इधर एक वन लेमन रख लूँ, बोलो कि मैम इसका वज़न ज़्यादा है और इसका वज़न कम है, ये हम कंपेयर करके पता करते हैं। लेकिन वेजिटेबल वाला हमें बैलेंस पर तोल करके इसे देता है। उसे तोलने के लिए वो इस तरह के बैलेंस का भी इस्तेमाल करता है। ये आपने उसके पास देखे होंगे, वेजिटेबल लेने जब मम्मी जाती है तो आप देखोगे तो उसके पास इस तरह के बैलेंस होते हैं जिस पर hundred gram, fifty gram, two hundred gram, five hundred gram, जितना भी आपको लेना होता है वो लिखा हुआ होता है। इसके थ्रू ही हम वेट का पता लगाते हैं। ओके, I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अब आप आपकी एक्सरसाइज करते हैं। तो आपकी एक्सरसाइज का ये जो पेज नंबर 126 है, क्विक असेसमेंट, इसमें कुछ फिगर्स बनी हुई हैं जिसको हम फिल इन the blanks करेंगे। हैवियर देन, लाइटर देन और एज हैवी। हैवियर देन यानी किसका वजन ज़्यादा है, लाइटर देन यानी किसका वजन कम है, एज हैवी यानी सेम। तो हैवियर होगा तो वो वाला जो पार्ट है वो झुका हुआ होगा और लाइटर होगा तो वो वाला पार्ट उठा हुआ होगा और सेम होगा तो बैलेंस सेम होगा। ओके, चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। एक साइड है एप्पल और दूसरे साइड है स्ट्रॉबेरी। तो पूछ रहा है the apple is dash the strawberry. Apple strawberry से हैवियर है या लाइटर है? तो एप्पल ऑब्वियसली आप देखेंगे कि बैलेंस एप्पल की ओर झुका हुआ है और स्ट्रॉबेरी ऊपर है, तो apple is heavier than. Heavier की स्पेलिंग क्या लिखेंगे? H E A V I E R, heavier than, T H N, than the strawberry. The apple is heavier than the strawberry. B, the toothbrush is dash the hammer. Hammer यानी हथौड़ा, कील ठोकते हुए देखा होगा। टूथब्रश तो आपके पास ही, तो टूथब्रश क्या है, लाइटर है हैमर से या हैवियर है? तो टूथब्रश तो आप अपने हाथ में उठा लेते हो लेकिन हैमर नहीं उठा पाते हो, तो toothbrush is lighter than, L I G H T E R, lighter than की spelling T H A N, than, lighter than the hammer.
The orange is dash the mango, तो ऑरेंज और मैंगो, तो आप देखिए बैलेंस बिल्कुल सेम है, जितना वज़न और मैंगो का है उतना ही वज़न एक ऑरेंज का है, तो एज हैवी मतलब सेम वेट है, as heavy as the mango. Next, the book is dash the geometry box, तो वज़न किसकी ओर झुका हुआ है बैलेंस, बुक की ओर या ज्योमेट्री बॉक्स की ओर? तो ज्योमेट्री बॉक्स ऊपर है और बुक नीचे है, तो book is heavier than, H E A V I E R, heavier than the geometry box. Okay, ठीक से समझ में आ रहा होगा आपको। नेक्स्ट, टिक द हैवीएस्ट, यानी मेरे पास अगर दो से ज़्यादा फिगर हो उसमें सबसे भारी बताना हो तो टिक द हैवीएस्ट। यहाँ पे है गोट, रैबिट एंड एलिफेंट, इनमें सबसे भारी कौन है? रैबिट। नो, सबसे भारी है एलिफेंट। क्रॉस द लाइटेस्ट, सबसे हल्का कार, वैन और ट्रेन सबसे हल्की, तो ट्रेन सबसे भारी है, उससे हल्की वैन, सबसे हल्की car. Cross the lightest. Next, पहले के ज़माने में अर्ली मैंस क्या करते थे, स्टोन्स, ब्लॉक्स या बीन्स या किसी चीज़ों से वज़न करते थे। अभी मैंने आपको बैलेंस दिखाया, जब बैलेंस नहीं था तो हम अलग-अलग चीज़ों से किसी भी चीज़ का वज़न सेम पता करने की कोशिश करते थे। एक साइड स्टोन रखे, एक साइड सामान रखा, और जब दोनों का वज़न सेम हो जाता था तो हमें वज़न पता लग जाता था। अब हमारे पास बैलेंस है, तो यहाँ पर भी हमने कुछ स्टोन्स या मार्बल्स रखे हुए हैं जिसके थ्रू हम पता लगाएंगे। यहाँ पे the toy car weights about dash blocks, एक साइड हमने टॉय कार लिखी है, दूसरी साइड ब्लॉक्स, दोनों ही वजन सेम है, तो कितने ब्लॉक्स मैंने रखे हैं हमने, टू ब्लॉक्स। टॉय कार का वेट्स टू ब्लॉक्स के इक्वल है क्योंकि बैलेंस इक्वल है। The book weight about dash blocks, book का वजन कितने ब्लॉक्स के बराबर है, तो काउंट कर लीजिए, one two three four five, कितने ब्लॉक्स हैं, five blocks. The school bag weights about dash marbles, यहाँ कुछ मार्बल्स रखे हैं तो स्कूल बैग का वजन कितने मार्बल्स के बराबर है, one two three four five six seven marbles. The thermos, water भरते हैं, उसका वेट कितने ग्लासेस के बराबर है, इसमें ग्लास से ही वाटर डालते हैं, one two three glasses.
के बराबर है। के जब ये सारी चीज़ें नॉन स्टैंडर्ड हैं, यानी इनका वज़न अलग अलग हो सकता है। अगर हम बड़ा ग्लास लें या छोटा ग्लास लें, बड़ा मार्बल लें, छोटा ब्लॉक्स लें, उससे अकॉर्डिंग इनके वज़न पे फ़र्क आएगा। लेकिन जब हम एग्जैक्टली इस तरह के वज़न से या जो इलेक्ट्रिक वाले से करेंगे तो हमें सेम वज़न मिलेगा। ओके, नेक्स्ट आपकी एक्सरसाइज है। यहाँ पे मैंने एक जो ये नंबर वाला है उसको वन यूनिट माना है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे A B C D four balance रखे हैं और सबका वज़न पूछा जा रहा है बैग्स का। A bag, B bag, C bag और डी बैग, और सबके सामने ये कुछ नंबर्स रखे हुए हैं, ये जो नंबर्स, उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि कितने यूनिट्स हैं। इसे हम वन यूनिट मानेंगे। ए में काउंट कीजिए, one two three four five six seven eight nine. तो बैग ए का वज़न नाइन यूनिट्स है। कितने यूनिट्स हैं? नाइन यूनिट्स हैं। Then weight of bag B, B में देखिए one two three four five, B का वज़न फाइव यूनिट्स है। Then bag C, one two three four five six seven eight nine ten, bag C का वज़न टेन यूनिट्स हैं। Then bag D, one two three, कितने यूनिट्स हैं? थ्री यूनिट। तो सबसे भारी बैग किस कौन सा है जिसमें ज़्यादा यूनिट्स हैं? टेन, और सबसे हल्का डी जिसमें सबसे कम है थ्री यूनिट्स। तो यहाँ पे पूछ रहा है bag dash is the lightest, कौन सा बैग हल्का है? तो जिसमें कम है, किसमें कम है? थ्री। तो bag D is the lightest, lightest यानी सबसे हल्का। Bag dash is the heaviest, सबसे भारी, तो सबसे ज़्यादा किसमें है? टेन। तो bag C is the heaviest. Then next पूछ रहा है bags dash and dash are heavier than B and D. B and D से भारी दो बैग कौन से हैं? तो बी में है फाइव और डी में है थ्री, ए में है नाइन और सी में है टेन। तो bag A and C are heavier than B and D. Then dash, bags dash and dash are lighter than bag A. Bag A से छोट हल्के बैग कौन से? तो बैग ए में है नाइन, सी में ज़्यादा है तो वो भारी है, बी में फाइव और डी में थ्री। तो हल्के बैग कौन से हैं? B and D. Bag B and D are lighter than bag A. Okay, arrange the bags A to D from heaviest to lightest, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में, भारी वाला पहले, उससे हल्का, उससे हल्का और सबसे हल्का। सबसे भारी वाला कौन सा है? जिसमें ज़्यादा यूनिट है, यानी सी, उससे हल्का ए, उससे B, then D. Okay, I hope आपको अच्छे से मेजरिंग वेट समझ में आया होगा और एक्सरसाइज मैंने आपको अच्छे से फिल करनी बता दी है। यही सारी एक्सरसाइज आपको अपनी बुक में फिल करनी है। Okay, thank you.